हाय गाइज, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग कवर करेंगे 17 मई 2023 का फूल पत्ती Current Affairs full revision. और पीडीएफ के लिए आप लोग ज़रूर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और वहाँ से पीडीएफ प्राप्त कर लीजिएगा, ताकि आप लोग कहीं भी घूमने चले गए या दोस्तों के साथ बैठे हैं तो उस पीडीएफ को निकाल करके एक बार अपनी नज़र में ऊपर नीचे कर लेना है, ताकि रिवीजन हो और हो जाए। ठीक है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ मिलकर 50 स्टार्टअप एक्सचेंज प्रोग्राम प्रारंभ किया है? वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, वहाँ की मुद्रा है टका। बांग्लादेश देखिए फ्रेंड्स, ये भारत के साथ सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। कई बार एग्जाम आप एग्जाम में आपका प्रश्न पूछा गया है कि कौन ऐसा देश है जो भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है, तो वह है बांग्लादेश, और सबसे कम अफगानिस्तान। I hope यहाँ तक रिवीजन अच्छा रहा होगा। अगला स्टार्टअप इंडिया के बारे में कि इसकी शुरुआत जो है 16 जनवरी 2016 को की गई थी, इसीलिए हम लोग 16 जनवरी को हर साल अब 16 जनवरी को स्टार्टअप डे मनाते हैं। ये किस मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया था? वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा। स्टार्टअप डे हर साल हम लोग 16 जनवरी को अब मनाते हैं। कई बार एग्जाम में, हाल ही के एग्जाम में पूछा गया है कि स्टार्टअप डे हम लोग कब मनाते हैं, तो 16 जनवरी को मनाते हैं। देखिए बात हम लोग यहाँ पे यूनिकॉर्न का करेंगे तो देखिए स्टार्टअप का जो बड़ा रूप होता है ना, उसी को हम लोग यूनिकॉर्न कहते हैं। और आपको ये भी पता होगा यूनिकॉर्न के मामले में भारत जो है ये तीसरा नंबर पे है। पहला यूएसए है, दूसरा है चाइना, अब तीसरा हो चुका है भारत। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए भारत और बांग्लादेश के बीच क्या-क्या और है इसे जानते हैं। जैसे मैत्री पाइपलाइन, ये भारत और बांग्लादेश के बीच है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये डीजल आपूर्ति के लिए है, डीजल सप्लाई के लिए है। संप्रीति और बोंगो सागर जो युद्धाभ्यास होता है ये भारत और बांग्लादेश के बीच ही होता है। भारत और बांग्लादेश के बीच कुछ इंपॉर्टेंट एक्सप्रेस ट्रेन चलती है जिसकी इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सा? मिताली, बंधन और एक है मैत्री। तीन नाम याद रखना आपको, मैत्री, मिताली और बंधन एक्सप्रेस, ये तीनों जो है भारत और बांग्लादेश के बीच चलाई जाती है। अगला प्रश्न है, हाल ही में सतत विकास लक्ष्यों की प्रगति मापने की घोषणा करने वाला भारत का पहला शहर कौन सा है? तो वह है आपका भोपाल। देखिए भोपाल ये मध्य प्रदेश की राजधानी है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और बात करें हम लोग भोपाल का एक शहर इंदौर, इंदौर जो है हाल ही में सबसे स्वच्छ शहर के रूप में घोषित हुआ है एक बार फिर से। और इंदौर में ही प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया है इस बार, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे S T G, S D G मतलब क्या होता है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। इसके तहत भारत सरकार ने कुल 17 गोल को रखा गया है। यह स्टार्ट 2015 को हुआ था और ये 2030 तक चलने वाला S D G. S D G में जो पहला गोल रखा गया है, एस डी जी फर्स्ट का गोल, वह है गरीबी दूर करना। देखिए आपके एग्जाम में यह पूछा जाता है कि एस डी जी के तहत जो है कितने गोल को भारत सरकार ने रखा है? 17। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना, ये 17 को, ये 17 वाला, और कब स्टार्ट हुआ और कब समाप्त होने वाला है, ये अभी आपको ध्यान में रखना है।
देखिए यानी कि बात करें पहला पृथ्वी सम्मेलन ये उन्नीस सौ बानवे में हुआ था रियो में। रियो कहाँ पे? ब्राजील में स्थित है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन जो है ये कहाँ पे होने वाला है? ये मध्य प्रदेश में होने वाला नहीं, मतलब हो चुका है, ठीक है। देखिए आगे यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिख दिया आपके लिए, खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है ये मध्य प्रदेश में आयोजन हुआ, संस्करण ये पांचवा था, शुभंकर यहाँ इसमें जो है आशा। और देखा जाए खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, इसमें जो पहला स्थान रहा है वो महाराष्ट्र का रहा, दूसरा स्थान हरियाणा का रहा है, ठीक है। ये ई ओ आर ओ के एग्जाम में पूछ लिया गया है हाल ही में। देखिए एक योजना है लाडली बहन योजना, ये मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चलाया गया है। इस योजना के तहत जो है सभी महिला को हज़ार रुपया पर मंथ के हिसाब से पाँच साल दिए जाने का कार्यक्रम योजना रखा गया है। देखिए प्रवासी भारतीय दिवस मैंने सॉरी प्रवासी भारतीय सम्मेलन मैंने बताया इंदौर में ही हुआ है, सत्रह नंबर का संस्करण था। अतिथि जो है इसमें जो शामिल हुए थे वो मोहम्मद इरफान थे, जो कि गुयाना के राष्ट्रपति थे, ठीक है। I hope revision अच्छा रहा होगा। आगे देखते हैं, हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? मनोज सोनी को नियुक्त किया गया है संघ लोक सेवा आयोग। देखिए हम लोग सिविल सेवा दिवस हर साल 21 अप्रैल को मनाते हैं, याद रखिएगा। बात करें यह किस भाग में वर्णित है यूपीएससी के बारे में, तो भाग 14 में है। अब भाग 14 जो है 308 से लेकर से लेकर के 323 तक वर्णित है। ये आर्टिकल कौन से नंबर में आता है सिविल सेवा? ये 315 में। और ये किस आयोग, यानी किस आयोग की सिफारिश पर हुआ था? ली आयोग की सिफारिश पर यूपीएससी की स्थापना होती है। बात करें परीक्षा पास करने वाले पहले भारतीय कौन थे, तो ये थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्टार प्लीज स्टार लगा करके देखिएगा कि सत्येंद्र नाथ टैगोर जो है ये पहले भारतीय थे जिन्होंने यह परीक्षा पास की थी। यूपीएससी का जो अध्यक्ष का कार्यकाल होता है वो छः वर्ष का होता है अथवा पैंसठ वर्ष की आयु तक ही होता है। जो भी पहले हो जाएगा उसकी मान्यता दी जाएगी। देखिए ये जो छः साल या पैंसठ वर्ष का जो एज का क्राइटेरिया रहता है वो बहुत से चीज़ों में होता है। जैसे यूपीएससी के सदस्य के लिए यानी अध्यक्ष के लिए कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के कार्यकाल कार्यकाल भी इतना ही होता है, या, यानी कि कैग का भी, यूपीएससी का भी, इन दोनों का भी वही होता है। और चुनाव आयोग का जो होता है, मुख्य चुनाव आयोग का, उसका भी कार्यकाल इतना ही होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रख लेना है। अगला देखा जाए, जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया कि मुख्य चुनाव आयोग का जो है छः साल ही होता है, कैग का भी छः साल, यूपीएससी का भी छः साल या पैंसठ वर्ष, ठीक है। देखिए केंद्रीय वित्त आयोग, देखिए वित्त आयोग से संबंधित कौन सा आर्टिकल, आर्टिकल नंबर 280। पंद्रहवें वित्त आयोग कौन है अभी हाल ही में बने हैं, वो है पंद्रहवें वित्त आयोग एन के सिंह है। देखिए ध्यान ये रखना है आपको कि जो आर्टिकल 32 है, इस आर्टिकल के तहत जो है सुप्रीम कोर्ट रीट जारी करती है। क्या जारी करती है? रीट। कई बार पूछा गया है कि सुप्रीम कोर्ट किस आर्टिकल के तहत रीट जारी करती है, तो आर्टिकल नंबर 32। कितने रीट जारी करते हैं, कितने प्रकार के? पांच प्रकार के रीट जारी करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस कब मनाया जाता है? तो वो जो है 16 मई को मनाया जाता है। और 16 मई 1960 को लेजर की खोज हुई थी, किसके द्वारा? थियोडोर मेनन के द्वारा। और पहली बार 2018 में यह दिवस मनाया गया था।
वहीं प्रकाश वर्ष जो है ये दूरी का मात्रक है। दूरी का सबसे बड़ी इकाई जो है वो पारसेक है। और सूर्य पर जो ऊर्जा का स्रोत है वो नाभिकीय संलयन के रूप में होता है। कई बार पूछा गया है ना कि जो सूर्य में पर जो प्रकाश का जो ऊर्जा का स्रोत है वो किस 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 तरह का है, वो आपका नाभिकीय संलयन है। आपने परमाणु जो कि एटम बम के नाम आप एटम बम का नाम आपने सुना होगा, ठीक है, वह नाभिकीय नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर काम करता है, लेकिन जो हाइड्रोजन बम है वो नाभिकीय संलयन पर काम करता है। ये दोनों में अंतर है, ध्यान रखिएगा। बात करें हम प्रकाश, प्रकाश ये अनुप्रस्थ तरंग में आता है, ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग में आता है। बात करें प्रकाश, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है, तो तीन गुणा दस पर आठ यहाँ पे हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड, यहाँ पे कट कर लीजिएगा, मीटर प्रति सेकंड, तीन गुणा दस पर आठ मीटर प्रति सेकंड ये निर्वात में प्रकाश की चाल होती है। और ध्वनि की चाल सबसे अधिकतम किसमें होती है, ठोस में, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा, किलोमीटर नहीं, यहाँ पे मीटर प्रति सेकंड कर लेना, ठीक है। देखा जाए अब अगला सवाल, वह हाल ही में मेरी लाइफ मोबाइल एप्लीकेशन का शुभारंभ किसने किया है, वो भूपेंद्र यादव ने शुभारंभ किया है। अब हम लोग बात करें यहाँ पे कोप सिक्स ट्वेंटी सिक्स, ये जो कहाँ पे हुआ, ये ग्लासगो में हुआ, इसी में जो है घोषणा हुई थी। बात करें ला, लागू जो है ये केवड़िया में किया गया है गुजरात के द्वारा। अच्छा गुजरात सॉरी जो जो ये जो केवड़िया है ये कहाँ पे, गुजरात में है। और इसका जो है मेरी ज़िंदगी मेरा जो स्वास्थ्य है ये हरदीप सिंह पुरी के द्वारा चालू किया गया है। बात करें पे कोप वन, कोप फर्स्ट कब हुआ था, उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, ये बर्लिन जनवरी में हुआ था, जर्मनी में। और यहाँ पे बात करें कोप सत्ताईस, ये शर्म अल शेख मिस्र में हुआ है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट, ये हाल ही में हुआ है इसलिए इंपॉर्टेंट है। और कोप जो अट्ठाईस होने वाला है ना, ये यूएई में होने वाला है। और कोप पंद्रह जो हुआ है ये मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ है, ये जैव विविधता से संबंधित है, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। आगे देखा जाए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में, यह यह जो है प्रोटोकॉल 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को हुआ था ओजोन परत के रक्षा के लिए। ओजोन दिवस हम लोग हर साल 16 सितंबर को मनाते हैं और 16 जनवरी को हम लोग हर साल क्या मनाते हैं, याद याद है ना, स्टार्टअप दिवस मनाते हैं, ठीक है। आगे कि सोडाई फ्रेमवर्क संबंध का सम, का जो, का जो संबंध है किससे है, वो आपदा प्रबंधन से है। और माधव गाडगिल का संबंध जो है यह आपका किससे है, पश्चिमी घाट से संबंधित है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला है, हाल ही में कल्याणकारी योजनाओं के लक्षित वितरण के लिए हिम डेटा पोर्टल किसने लॉन्च किया है, ये हिमाचल प्रदेश ने लॉन्च किया है। अभी यहाँ के जो सीएम है नए बने हैं, याद रखिएगा, सुखविंदर सिंह सुक्खू है। गठन जो हिमाचल प्रदेश का हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। देखिए यहाँ पे गद्दी जनजाति हिमाचल प्रदेश में, शिपकिला दर्रा का, शिपकिला दर्रा आपका इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कई बार पूछा गया है शिपकिला दर्रा के बारे में, याद रखना है। और जो कांगड़ा की चाय है हिमाचल प्रदेश की जो है जीआई टैग दिया गया है, हिमाचल प्रदेश का है कांगड़ा का चाय, और ये आपको पता ना यूरोपीय संघ के द्वारा दिया गया था, ठीक है। आगे देखा जाए यहाँ पे संजीवनी प्रोजेक्ट और जो सोलांग वैली है ये दोनों किससे संबंधित है? हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। पीन घाटी नेशनल पार्क भी हिमाचल प्रदेश में ही स्थित है। अगला है भारत के बेरासवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? वह है आपका वुपुल्ला प्रणीत। कौन है? वुपला, वुपला प्रणीत जो है ये बेरासवें ग्रैंड मास्टर है, ये तेलंगाना से संबंधित है। ये ग्रैंड मास्टर मतलब चेस से संबंधित है, ठीक है। चेस मतलब शतरंज होता है। तो देखिए यहाँ पे ग्रैंड मास्टर ये शतरंज से संबंधित है। फर्स्ट ग्रैंड मास्टर जो थे भारत के वो विश्वनाथ आनंद थे। पुस्तक जो है इनका जो है मास्टर माइंड है, कई बार पूछा गया मास्टर माइंड किसका पुस्तक है? विश्वनाथ आनंद का है, ठीक है। फर्स्ट जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसको दिया गया था? तो विश्वनाथ आनंद को दिया गया था। अच्छा, राजीव गांधी खेल रत्न का नया नाम भी हो चुका है ना, क्या है वो? मेजर ध्यानचंद्र पुरस्कार है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं ग्रैंड मास्टर के बारे में। जैसे इक्यासीवें नंबर का ग्रैंड मास्टर कौन है? वह है सायंतन दास, ठीक है। और फर्स्ट महिला ग्रैंड मास्टर विजय लक्ष्मी, ये आपको ध्यान रखना है ये वाला फर्स्ट महिला ग्रैंड मास्टर विजय लक्ष्मी, ठीक है। डी गुकेश किससे संबंधित है? शतरंज से। कोनेरू हम्पी ये भी शतरंज से संबंधित है, ये खिलाड़ी है, याद रखिएगा। रमप्पा मंदिर जो है ये आपका तेलंगाना में है, इंपॉर्टेंट है। चूंकि रमप्पा मंदिर को ही अभी हाल ही में उनचालीसवें यूनेस्को में शामिल किया गया है और चालीसवां जो यूनेस्को में शामिल किया गया है वो धौलावीरा गुजरात है, इंपॉर्टेंट है। देखिए तेलंगाना में ही मृगवानी नेशनल पार्क है और जो है अमराबाद टाइगर रिजर्व भी यहीं पे स्थित है। ये सभी इंपॉर्टेंट था, याद रखना है। स्टेच्यू ऑफ इक्वलिटी का नाम आपने सुना होगा ना, ये कहाँ पे? हैदराबाद में स्थित है। और आपको ध्यान ये रखना है कि हैदराबाद में जो स्टेच्यू ऑफ इक्वलिटी है ये किसकी प्रतिमा है? ये रामानुजाचार्य की प्रतिमा है। कैंपगौड़ा एयरपोर्ट जो है ये हाल ही में सेकेंड सबसे, अ, सबसे जो है अच्छा एयरपोर्ट घोषित हुआ है, याद रखना आपको, ठीक है। आगे देखा जाए यहाँ पे सिक्किम को किस संविधान संशोधन के तहत भारत का बाईसवां राज्य बनाया गया? वह छत्तीसवां, ठीक है, छत्तीसवां संविधान संशोधन के तहत ही भारत का बाईसवां राज्य सिक्किम बनकर के उभरा था। बात करें सिक्किम के बारे में तो सिक्किम की राजधानी गंगटोक, यहाँ पे विधानसभा सीट है बत्तीस, यहाँ के सीएम है प्रेम सिंह तमांग। गठन हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर में। जनजाति है लेप्चा। पूछा जाता है लेप्चा जनजाति किस राज्य में पाया जाता है? वह आपका सिक्किम में। राज्य पुनर्गठन आयोग के बारे में बात करें तो फजल अली कमीशन के द्वारा ये लाया गया था। बात करें यहाँ पे सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, राज्य पुनर्गठन आयोग, ठीक है, ये फजल अली कमीशन के तहत हुआ था। आगे हम लोग बात करें नागालैंड के बारे में तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरसठ में होती है। एक दिसंबर को हम लोग हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाते हैं। कई बार पूछा गया है कि हॉर्नबिल फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है, तो आप कहेंगे नागालैंड में मनाया जाता है एक दिसंबर को। मणिपुर की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में, गोवा की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में। गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा जो मिला था, पूर्ण राज्य के रूप में जो शामिल किया गया था उन्नीस सौ सतासी में ही किया गया था, छब्बीस छब्बीस छप्पन यानी छप्पनवां संविधान संशोधन के तहत। उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ और झारखंड इन तीनों का जो गठन हुआ था दो हज़ार ईस्वी में हुआ था। तेलंगाना का गठन दो जून दो हज़ार चौदह को हुआ था। किससे अलग होकर के? आंध्र प्रदेश से अलग होकर के एक नया राज्य बना था और ये उनतीसवां राज्य बना था। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है अभी वर्तमान में कुल भारत में अट्ठाईस राज्य और आठ जो है केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। और ध्यान ये रखना है कि जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख को यूटी बनाया गया था, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था, वो कब बनाया गया था? इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को, ठीक है।
अगला प्रश्न है, हाल ही में कनाडा फ्रांस हवाई टेलीस्कोप के शोधकर्ताओं ने 145 चंद्रमाओं के साथ सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह किसे घोषित किया है? तो वह शनि को। किसने? शनि को। इंपॉर्टेंट है। देखिए आर्टेमिस मिशन जो है ये तो आपको पता ही होगा, ये नासा के द्वारा चालू किया गया है। किसके लिए? चांद के लिए, ठीक है। इवनिंग एंड मॉर्निंग स्टार ये किसका है? यह है आपका शुक्र का। कहा जाता है ना, यानी कि किसको कहा जाता है, जैसे कि भोर का तारा, सांझ का तारा किसे कहा जाता है? ये शुक्र को कहा जाता है। टाइटन जो उपग्रह है वो किसका उपग्रह है? ये शनि का उपग्रह है। और जो डीमोस और फोबोस उपग्रह है ये आपका मंगल ग्रह का उपग्रह है। देखिए मंगलयान जो है भारत के द्वारा छोड़ा जो गया था वो P S L V C twenty five के द्वारा छोड़ा गया था। बात करें यहाँ पे एस्टेरॉइड बेल्ट, ये जो है मंगल के लिए ही है, ठीक है। मंगल और बृहस्पति के बीच में जो है एस्टेरॉइड बेल्ट है, ठीक है। अगला जो अंतिम प्रश्न है वह हाल ही में क्या है, हाल ही में औरंगजेब सॉरी अजरबैजान के बाकू में आयोजित आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा है? वह आपका दूसरा स्थान पर रहा है। बात करें यहाँ पे आईएसएसएफ वर्ल्ड कप, ये बाकू अजरबैजान में हुआ, चाइना इसमें फर्स्ट में रहा और दूसरे स्थान पर अपना इंडिया रहा। अच्छा, इंडिया जो रहा इसमें इसने कितने पदक जीता? ये चार पदक जीता, जिसमें से एक गोल्ड, दो सिल्वर और एक जो है ब्रॉन्ज है, ठीक है, ध्यान रखना है। सबसे पहले आप लोग ये भी ध्यान रख लेना कि अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो हुआ ये साउथ अफ्रीका में हुआ है, इसमें इंडिया जो है जीते हैं और इंग्लैंड को हरा करके जीते हैं। और ये भी याद रखना है कि महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कहाँ हुआ, वो भी आपका साउथ अफ्रीका में ही हुआ है, उसमें जो ऑस्ट्रेलिया जीता है और साउथ अफ्रीका हारा है। लेकिन अंडर 19 में ये होस्ट जो है आपका यही साउथ अफ्रीका ही किया है, लेकिन जीता कौन है? इंडिया, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो आपका है सर, सरबजोत सिंह दिव्या को 10 मीटर के, सरबजीत सिंह और दिव्या को दोनों को जो है 10 मीटर के एयर पिस्टल में गोल्ड प्राप्त हुआ है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। तो इस तरह से आपको मैंने रिवीजन करा दिया 17 मई 2023 का। I hope ये रिवीजन वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत ही मेहनत से नोट्स बनाया जाता है और इसको पीडीएफ के रूप में आपको प्रोवाइड किया जाता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।